पब्लिक टीवी आपकी आवास कोरोना वाइरस संक्रमन से उभरने के बाद CM योगी आदितनाथ अब फ्रेंट पर आ गए हैं लखनव में शुकरवार को वर्चुल बैठक के इस्थान पर अपने सरकारी आवास पर अधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद अब मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ फिर से इस थलिये निरिक्षन करने मैदान में उतर गए हैं इसी क्रम में शनिवार को CM योगी आदितनाथ ने मुरदबाद में इंटिग्रेटिड कोविड कमांड सेंटर का निरिक्षन किया लखनव में शनिवार को टीम 9 के साथ समिक्षा बैठक करने के बाद CM योगी आदितनाथ ने मुरदबाद और बरेली के दोरे पर प्रस्थान किया मुरदबाद में इंटिग्रेटिड कोविड कमांड सेंटर का निरिक्षन करने के बाद मुक्यमंत्री योगी आदितनाथ मनोहरपुर गाउं पहुँचे इस दोरान उन्होंने वहां होम आईसोलेशन वाले कोरोना संक्रमित परिवार के अलावा ग्रामीनों से कोरोना को बचाफ के लेकर प्रशासनिक ववस्थाओं की भी जानकारी ली इसके बाद सरकिट हाउत पहुँचकर पत्रकारों से वारता के दोरान कोरोना वायरस संक्रमित को इस सदी की बड़ी महमारी बताते हुए कहा कि जब सब मिल कर काम करते हैं तो महमारी घुटने टेक देती है केंद्र और उत्तरप्रदेश सरकार ने मिल कर काम किया पिछले आठ दिन में अकेले उत्तरप्रदेश में ही 65,000 सक्रिय केस कम हुए हैं इतना ही नहीं मुरदबाद मंडल में 3500 एक्टिव केस कम हुए हैं सीम योगी अधितनात ने कहा कि प्रदेश में सवादो लाग से लेकर धाईत लाग टेस्ट प्रतिदिन हो रहे हैं उत्तरप्रदेश देश में सरवादिक टेस्ट करने वाला राज्य है हमने पंचायत चुनाव के बाद कोरोनस के तिवृता से आगे बढ़ने की जों की निगरानी हो रही है मैडिकल किट मोहिया कराई जा रही है मुकेमंत्री योगी अधितनात ने कहा कि मैडिकल अउक्सीजन की उपलब्दता सुनिश्चित करने के लिए मंडल में आठ ऑक्सीजन प्लांट सुद्चिरत हैं जिन में से तीन मुरदबाद के लिए हैं बताया कि PM Care Fund से CM Care Fund से बजट की मंजूरी दी गई है 108 की एंबुलेंस सेवा COVID कारे के लिए भी काम करेगी 253 एंबुलेंस मंडल में लगी है ऑक्सीजन एक्सप्रेस के मात्यम से ऑक्सीजन उपलब्द कराई जा रही है हम इस बात को जरूर ध्यान दें कि अगर किसी को फीवर है तो वह उस दिन वैक्सीन न ले तीसरा जिने ततकाल COVID हुआ है और उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है तो कम से कम एक महिने के बाद ही वैक्सीन लेने के लिए जाए चौथा ओनलाइन रिजिस्टेशन करवाएं भीड न लगाएं वैक्सीन कीमती है और हरे एक ब्यक्ति तक पहुंच आए इसके लिए हर एक सेंटर में उतनी लोगों को बुलाने के लिए कहा जा रहा है जितने लोगों को आप उतनी वैक्सीन दे सकें और हम जिरो वेस्टेश पे पहुंच सकें और मुरादाबाद जन्पद में सोंबार से 18 प्लस के लिए वैक्सीन उपलब्द होगा यानि 18 से लेकर के उपर के सभी लोगों को वैक्सीन की कारवाई यहाँ पर प्रारम्ब हो जाएगी और इसके बाद सफलता परोगिन कारिकरमों को आगे बढ़ाते भी से अन्य जन्पदों को भी हम इसी करम में आगे बढ़ाने का काम करेंगे करोना के खिलाब इस लड़ाई में मेरा आप सबसे भी आगरह होगा कि हम लोगों को जितना जागरूख कर सकें जितना क्योंकि ये महामारी है उपचार से महत्वपून बचाओ और बचाओ के उपायों के बारे में जितना जागरूख कर पाएंगे उतना ही अधिक हम लोगों को सकुसल रखने में सफल हो पाएंगे और न केवल देखते के जीवन को बलकि उसकी जीविका को भी बचाने का कारे करने में सफल हो पाएंगे बहुत भनेवाजे